SSC gd के लिए PYQ शुरू करने जा रहे हैं पिनेकल की बुक से। तो सबसे पहले हमारा टॉपिक रहेगा परसेंटेज। तो आइए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है हमारे पास यहाँ पर 12% ऑफ 4% ऑफ 7% ऑफ 2 इंटू दस की पावर छः का मान कितना होगा। तो हमें इस क्वेश्चन का आंसर बताना है यहाँ पर। तो 12% है और 12% का मतलब होता है, 12% का मतलब होता है बारह बटे सौ, और ऑफ का मतलब होता है गुणा, फिर 4% का मतलब हो चार बटे सौ, फिर ऑफ का मतलब होता है गुणा, 7% का मतलब होता है सात बटे सौ, ऑफ का मतलब हो जाएगा गुणा, फिर दो गुणा दस की पावर छः। इसे हम लोग हल करेंगे। यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर दो जीरो यहाँ है, दो जीरो यहाँ है, दो जीरो यहाँ, कुल मिला के छः जीरो, जिनको हम लोग लिख सकते हैं यहाँ, इसको हम लोग दस की पावर छः लिख सकते हैं। और दस की पावर छः ऊपर और दस की पावर छः नीचे कैंसिल आउट हो जाएगा। अब ऊपर वाली संख्याओं को हम लोग केवल गुणा करेंगे, मात्र गुणा करेंगे, ठीक है। सात चौक अट्ठाईस, अट्ठाईस दूना छप्पन, तो यहाँ पर इनको गुणा करेंगे, बारह गुणा छप्पन हो जाएगा यहाँ पर, और बारह से गुणा और कर देंगे, बारह छः की बहत्तर हो जाएगा, बारह पंजे साठ और सात ये हो जाएगा छः सौ बहत्तर यहाँ पर आंसर होगा। इसका आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन हो जाएगा। अगला जो सवाल है वो हमारे पास है कि दूसरे नंबर का क्वेश्चन है, जो ये है SSC gd 2021 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। एक बल्लेबाज ने 124 रन बनाए हैं, जिसमें 6 चौके और 10 छक्के शामिल है। 6 चौके का अर्थ है छह इंटू चार, टोटल कितने रन बनाए होंगे 24, और 10 छक्के का मतलब है दस इंटू छः, तो कितने हो गए 60 रन। इस प्रकार चौके और छक्कों से कुल मिला के कितने रन बना लिए होंगे वो देख सकते हैं, 60 और 24 कितने हो जाएंगे 84। तो इसका मतलब बनाए, बनाए कितने हैं, कुल कितने रन बनाए हैं, 124 रन कुल बनाए गए हैं। उसमें से चौके और छक्कों से कितने बनाए गए हैं, चौके और छक्कों से 84, क्योंकि आप जब 24 और 60 को ऐड करेंगे तो कितने हो जाएंगे 84 हो जाएंगे, है ना। और ये कुल है। अब बताएं यहां से जो जितने बच गए होंगे वो रन उन्होंने दौड़ के बनाए होंगे, तो दौड़ के कितने रन बनाए हैं यहाँ पर, तो अंतर देखेंगे यहाँ पर, तो यहाँ 40 रन दौड़कर बनाए हैं। दौड़कर कितने बनाए हैं, दौड़कर बनाए गए हैं 40 रन दौड़कर बनाए गए हैं, ठीक है। तो पूछा गया है पूछा गया है विकेटों के बीच दौड़कर बनाए गए रनों का प्रतिशत, तो प्रतिशत आपसे पूछा गया है दौड़कर बनाए गए रनों का, तो बनाए गए कितने रन हैं? 40, और वो भी किस में से बनाए गए हैं? 124 में से, और गुणे में कितना आ जाएगा? 100 हो जा आ जाएगा। और फिर हम लोग यहाँ काटेंगे 4 से, 4 से काटेंगे 10, 4 ती बारह, चार एकम चार, इकतीस का भाग देंगे, 3 बार चला जाएगा और कितना बच गया? 70, 2 बच गया, और 32 से ही आठ बटे इकतीस प्रतिशत मेरे पास क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन हमारे पास है, विग्रेश अपनी मासिक आय का बयालीस परसेंट भोजन पर, सोलह प्रतिशत मकान के किराए पर, ग्यारह प्रतिशत मनोरंजन पर और सात प्रतिशत परिवहन पर एक साथ खर्च करता है। इसका मतलब खर्च कितना कितना करा, भोजन पर बयालीस प्रतिशत, मकान के किराए पर सोलह प्रतिशत और मनोरंजन पे ग्यारह प्रतिशत और परिवहन पर सात प्रतिशत। इस प्रकार से टोटल हो गए मेरे पास आठ दो दस और छः सोलह, चार और दो छः और एक सात, छिहत्तर प्रतिशत टोटल यहाँ पर खर्च हो चुके हैं। कितने हो चुके हैं यहाँ पर? छिहत्तर प्रतिशत टोटल यहाँ पर खर्च कर दिया गया है। ये तो हो चुका है परसेंटेज में खर्च। अगर ये खर्च हो चुकी है तो बचत कितनी हो जाएगी मेरे पास? बचत मेरे पास हो जाएगी चौबीस परसेंट। कितनी हो जाएगी? चौबीस। सौ में से छिहत्तर घटा देंगे तो बचत हो जाएगी चौबीस परसेंट। देखिए यहाँ अठारह हजार रुपए की खर्चों की पूर्ति के लिए उसे बारह हजार रुपये उधार लेना पड़ता, अर्थात उसके पास अठारह हजार माइनस बारह हजार, यानी अब देखिए उसके पास राशि केवल कितनी बची हुई है, खर्च करने के बाद में राशि कितनी बची हुई है बताएं यहाँ पर केवल, ठीक है, छह हजार बची हुई है। कितनी बची हुई है बताइए? छह हजार बची हुई है, ये ध्यान रख लेना, ठीक है। बोला यह गया है कि अठारह हजार के खर्चों की पूर्ति के लिए उसे साहूकार से बारह हजार रुपये उधार लेने पड़े हैं। कितने हजार रुपये उधार लेने पड़े हैं? बारह हजार रुपये, क्योंकि वहां पर उसके पास केवल कितने बचे हैं? चौबीस परसेंट ही बचे हुए हैं, ये ध्यान रख लेना, ठीक है। तो बताएं यहाँ चौबीस परसेंट बराबर कितना हो जाएगा, यहाँ पर चौबीस परसेंट बराबर कितना हो जाएगा? छः हजार हो जाएगा। चौबीस परसेंट बराबर छः हजार हो जाएगा, तो एक परसेंट बराबर कितना होगा? छः हजार बटे चौबीस, और यहाँ सौ परसेंट निकालेंगे जो कि टोटल हमारे पास इनकम हो जाएगी छः हजार बटे चौबीस गुणे में कितना आएगा? सौ। काटेंगे छः चौका चौबीस, चार से काटेंगे पच्चीस, तो जो हमारे पास शुरुआत में उसकी मासिक आय कितनी थी? पच्चीस हजार रुपये थी। कितनी थी? पच्चीस हजार रुपये।
अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, एक कार के मूल्य में पाँच परसेंट की वृद्धि होने पर उसकी बिक्री सोलह प्रतिशत कम हो जाती है, कुल राजस्व पर पड़ने वाले प्रतिशत प्रभाव की गणना कीजिए। यहाँ पर बोला गया है पाँच प्रतिशत की वृद्धि, तो पाँच प्रतिशत का जो मतलब होता है वो होता है एक बटा बीस होता है, और वृद्धि हो गई तो यहाँ पर हो जाएगा कितना हो जाएगा इक्कीस बटे बीस। ये बात हो गई यहाँ पर मूल्य के लिए हो चुकी है। किसके लिए हो चुकी है? मूल्य के लिए। अब बात करते हैं बिक्री की बात करते हैं। किसकी बात करते हैं? बिक्री की। तो 16 प्रतिशत का जो अर्थ होता है वो होता है चार, देखिए कितना होता है चार बटे पच्चीस, और यहाँ पर जो कमी हो जाएगी वो हो जाएगी यहाँ पर इक्कीस बटे पच्चीस। क्या हो जाएगी? इक्कीस बटे पच्चीस हो जाएगी। कुल राजस्व पर पड़ने वाले प्रतिशत प्रभाव की गणना कीजिए। तो मुझे बताओ पहले कितना था बीस, बाद में कितना हो गया यहाँ इक्कीस, और फिर यहाँ पर पहले बिक्री पच्चीस थी, बाद में हो गई इक्कीस। और अगर हम लोग यहाँ गुणा करते हैं तो यहाँ पर जो कुल आ जाएगी हमारे पास, क्योंकि मूल्य इंटू मूल्य इंटू बिक्री होती है वो राजस्व प्राप्त करवाती है, तो यहाँ हो जाएगी पच्चीस दूना पचास, पाँच सौ मेरे पास कुल आय हो गई है यहाँ पहले, बाद में कितनी हो गई चार सौ इकतालीस। कुल मिला के कितने की कमी हुई राजस्व में, यहाँ हो गई है उनसठ की कमी हो गई है। कमी परसेंट निकालेंगे तो यह आ जाएगा मेरे पास उनसठ बटे पाँच सौ गुणे में सौ। तो हम लोग इसको सोल्व करेंगे दो जीरो से दो जीरो, ये आ जाएगा, ये आ जाएगा मेरे पास 11.8। इसका मतलब ऑप्शन में थोड़ा सा यहाँ डिफेक्ट है, बारह ग्यारह पॉइंट आठ परसेंट की कमी होगी। तो जो कमी होगी वो होगी यहाँ पर 11.8 परसेंट की कमी होगी, ठीक है। तो इसमें जो करेक्शन कर लेंगे हम लोग यहाँ पर। इसके बाद यहाँ पर हम लोग अगला क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ ए की आय बी की आय से 70 परसेंट अधिक है और सी की आय ए और बी की संयुक्त आय के 80 प्रतिशत के बराबर है। ए की आय सी की आय से कितने प्रतिशत कम है? तो देखिए ए की आय बी की आय से, ए की आय बी की आय से 70 प्रतिशत अधिक है। अगर बी की आय 100 है तो ए की आय 70 प्रतिशत अधिक है तो कितनी हो जाएगी 170। और अब जब सी की निकालेंगे तो सी की आय है ए और बी की आय कितनी है 100 और 170 कितना 270 का कितना निकालेंगे हम लोग यहाँ संयुक्त तो आय का 80 परसेंट निकालेंगे। और ये 80 परसेंट कितना होता है वो आप निकाल लीजिए यहाँ दो जीरो से दो जीरो और जो भी आएगा आठ सात छप्पन, आठ दूनी सोलह और पाँच इक्कीस, तो यानी सी की जो आय इसी के अकॉर्डिंग हो जाएगी 216 हो जाएगी। इतना क्लियर हो जाना चाहिए।
इसके बाद देखिए यहाँ पर हम लोग देखेंगे, यहाँ पर तो बोला गया है ए की आय सी की आय से कितने प्रतिशत कम है, तो देखेंगे यहाँ पर 30 ये 16 ये, 30 और 16 46 कम है, 46 की क्या हो रही है, कमी हो रही है। तो देखिए सी की आय से कितने प्रतिशत कम है, सी की आय से शब्द यहाँ लगा हुआ है तो मैं लिखूंगा यहाँ 46 है ना, मुझे निकालना कमी परसेंट, तो छियालीस बटे दो सौ सोलह गुणा सौ ये आ जाएगा। कमी परसेंट निकालने का तरीका कमी बटा प्रारंभिक मान गुणा सौ, और प्रारंभिक मान किससे में कमी हो रही है, सी के मान में कमी हो रही है, ए का मान सी से कम हो रहा है, ठीक है। तो जहां से शब्द आया वही बटे में आएगा, ये ध्यान रख लेना। और इसके बाद में हम लोग काटेंगे दो से तो कितना आएगा तेईस, और इधर कितना आएगा एक जीरो आठ, ये चार से काटेंगे तो कितना आएगा पच्चीस, और इधर चार से काटेंगे चार दूनी आठ, चार सात अट्ठाईस, ये आ जाएगा। इसके बाद हम लोग यहाँ पर इसको सोल्व कर लेंगे तो कितना आ जाएगा पच्चीस तीन पिचहत्तर, पच्चीस दूना पचास, पचास से सात सत्ता, पाँच सौ पिचहत्तर, सत्ताईस दूना चौवन, ठीक है चौवन, और कितना बच गया तीन, सत्ताईस एकम सत्ताईस, इक्कीस पॉइंट यहाँ पर तीन प्रतिशत आ जाएगा। इसका जो आंसर आ जाएगा वो आ जाएगा पूर्णांकित करने पर कितना आ जाएगा इक्कीस पॉइंट तीन प्रतिशत यहाँ पर आ जाएगा। अगला क्वेश्चन है 2021 में एक क्रिकेट टीम 225 मैचों में से 80% मैच जीतना चाहती है। टोटल मैच कितने हैं 225 है, उसमें से पहले खेले गए मैच कितने थे 120 मैच खेले गए थे, 120 मैच खेले गए थे। बाद में कितने खेले जाने हैं, बाद में मैच कितने होंगे बताओ, बाद में मैच है ना, तो बाद में कितने मैच है वो देखिए। बाद में यहाँ 120 कम कर देंगे तो क्या बच जाएंगे, यहाँ 105 मैच बच जाएंगे, ठीक है। तो बताएं यहाँ 120 मैचों का कितना प्रतिशत मैच जीते गए हैं, तो 120 मैचों में से 70% जीते हैं, ये हो गया 70% जीत गए। बाकी कितने बच गए 105, इसके में कितना जीतना है, एक्स परसेंट जीतना है। बताएं यहाँ बराबर एक्स परसेंट मैच जीतने हैं और इस प्रकार से 225 मैचों में कितना परसेंट मैच जीतने हुए चाहिए, 80% जीते हुए चाहिए। 80% का मतलब चार बटे पाँच भी कर सकते हो। ये जीरो से जीरो कट जाएगा, जीरो से जीरो बाईस चौरासी, यानी इसका आंसर आएगा चौरासी आ जाएगा। जीरो से यानी काट दीजिए जीरो और नहीं बीस से काट दीजिए या पच्चीस से पच्चीस, ठीक है। तो पाँच से काटेंगे, पाँच दूनी दस, पाँच दूनी दस, पाँच एक पाँच, इक्कीस बटे बीस आएगा, पाँच से काटना पड़ेगा सॉरी, ठीक है। जीरो से जीरो काटेंगे, यहाँ पाँच से काटेंगे तो पाँचों का बीस, पचम पच्चीस, पाँच दूनी दस, और दो से और काटेंगे तो कितना आएगा चार। तो कुल मिला के मेरे पास शर्त आ चुकी है। यहाँ पर अगर मैं इसके आंसर की बात करूँ, चार पंजे बीस, चार चौक सोलह, सत्रह अठारह, एक सौ अस्सी, चौरासी उस तरफ ले जाएंगे, इक्कीस बटे बीस एक्स, ठीक है, इक्कीस बटे बीस एक्स बराबर एक सौ अस्सी माइनस चौरासी, तो ये बच जाएगा मेरे पास इक्कीस बटे बीस एक्स बराबर नाइन्टी सिक्स हो जाएगा, नाइन्टी सिक्स हो जाएगा। बीस से गुणा कर देंगे, इक्कीस का भाग देंगे, एक्स बराबर कितना आ जाएगा, क्या यहाँ पर तीन का भाग जाता है? बिल्कुल जाता, तीन सात इक्कीस, तीन दूनी तीन तिया नौ, तीन तिया नौ, तीन दूनी छः, है ना। तो यहाँ पर आ जाएगा, गुणा करेंगे बत्तीस दूना चौंसठ, छः सौ चालीस बटे सात। बताएं यहाँ एक्स बराबर क्या आएगा, सा, सात नौ तिरसठ, सात नौ तिरसठ और सात एकम सात और तीन बटे सात प्रतिशत। यानी यहाँ पर एग्जैक्टली आंसर कौन सा हुआ है, डी ऑप्शन हमारा एग्जैक्टली आंसर हो चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, यदि x का 25 परसेंट एक्स प्लस साठ के 30 परसेंट से 40 कम है, यानी कहने का मतलब है x plus साठ और इसका भी कितना परसेंट, तीस परसेंट, तीस बटा सौ होता है, तीस परसेंट कितना होता है, तीस परसेंट तीस बटे सौ होता है, ठीक है। जो है वो x का 25 परसेंट, पच्चीस परसेंट का मतलब गुणा x का मतलब एक बटा चार से कितना कम है, चालीस कम है, इस ये चालीस कम है, इससे जीरो से जीरो कट जाएगा, तीन बटे दस को x से गुणा करेंगे, तीन बटे दस एक्स प्लस तीन बटे दस को साठ से गुणा करेंगे तो छः तीन अट्ठारह आ जाएगा, ठीक है, तो जीरो से जीरो कट जाएगा, माइनस एक्स बटे चार है ही है बराबर चालीस। इसके बाद में आप लोग देखेंगे यहाँ से ये वैल्यू इस तरफ जाके किसकी हो जाएगी, माइनस की। इन दोनों को सोल्व करेंगे, तीन बटे दस एक्स माइनस एक्स बटे चार बराबर यहाँ बच गया, यहाँ बाईस बच चुका है। एलसीएम मैं फिर से ले लूँगा, यहाँ बीस आ जाएगा, बीस तीस छः एक्स आ जाएगा, चार पंजे बीस पाँच एक्स आ जाएगा बराबर बाईस। तो जब x की बात करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा यहाँ चार सौ चालीस, ये आ चुका, बोला गया है यहाँ पर, ये क्वेश्चन बोला गया है यहाँ पर, तो यहाँ 440 में रखूंगा माइनस चालीस और का मतलब गुणा होता है पैंतीस परसेंट मतलब इकतीस बटे सौ होता है। 120 से कितने प्रतिशत अधिक है, तो पहले देख लेते हैं यहाँ ये वैल्यू कितनी आती है। यहाँ पर पाँच से काटेंगे सात, पाँच दूनी दस, ये आ जाएगा चार सौ इंटू सात बटे बीस, बीस से काटेंगे बीस ही आएगा, यानी कितना आया एक सौ चालीस। एक सौ चालीस एक सौ बीस से कितना अधिक है आप देखेंगे यहाँ पर, तो ये बीस अधिक है, तो बीस पर अधिक है तो मुझे बताओ क्या अधिक परसेंटेज पूछा गया है, बीस किससे अधिक है, एक सौ बीस से अधिक है और गुणे में सौ आ जाएगा। हम लोग इसको काट देंगे, यहाँ पर जीरो से जीरो कट जाएगा और दो से काट देंगे हम लोग और काट देंगे, दो से और काट देंगे तो कितना आएगा दस और छः, तो सौ बटा छः यहाँ आ चुका है, यहाँ सौ बटा छः, सौ बटा छः का मतलब होता है सोलह सही है ना, ठीक है, चलिए तो और काट लेना, सोलह सही यहाँ पर आ जाएगा, दो बटा तीन प्रतिशत आ जाएगा, यानी कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, ए ऑप्शन यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा। क्लियर हो चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, यदि x का मान y की तुलना में 12.25 परसेंट अधिक है। अच्छा, x का मान है y की तुलना में, y का मान 100 है तो x का मान क्या होगा, 112.25 परसेंट अधिक है। तो अधिक है तो y का मान x की तुलना में कितना प्रतिशत कम है, अगर कम की बात करेंगे तो भी 12.25 ही कम है। और ये कमी परसेंट हम लोग निकालेंगे यहाँ पर, ये कमी परसेंट हम लोग निकालेंगे यहाँ पर 12.25 किसमें से है, 112.25 से है, गुणा में कितना आएगा, 100 आएगा। ठीक है, यहाँ पॉइंट से ये पॉइंट हट जाएगा, पॉइंट से ये पॉइंट हट जाएगा। ओके, चलिए अब हम लोग इसमें भाग देंगे, भाग दे दीजिएगा, यहाँ पाँच से काटेंगे, पच्चीस से पच्चीस चौका सौ, पच्चीस नाम दो सौ पच्चीस, पच्चीस चौका सौ और फिर से पच्चीस चौका सौ, पच्चीस नाम दो सौ पच्चीस। अब जब हम लोग इसमें भाग देंगे तो देखिए एक बार जाएगा 10.9 परसेंट यहाँ पर लगभग आ जाएगा। कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, बी ऑप्शन यहाँ पर आंसर आ जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक संख्या में 25 परसेंट की कमी की जाती है, फिर 25 परसेंट की ही वृद्धि की जाती है, कुल मिला के उसमें वृद्धि प्रतिशत या कमी परसेंट ज्ञात कीजिए। तो ये 25 परसेंट की कमी है तो 25 परसेंट का मतलब एक बटा चार और कमी कर देंगे तो तीन बटे चार। पच्चीस परसेंट की वृद्धि है तो एक बटे चार और वृद्धि कर देंगे तो पाँच बटे चार। ठीक है, तो यह चार से कितना हो जाएगा यहाँ तीन और ये भी चार से कितना हो जाएगा यहाँ पाँच, तो कुल मिला के कितना हो जाएगा सोलह और यहाँ पर कितना हो जाएगा पंद्रह। तो बताओ यहाँ से कितने की कमी हो रही है, एक की कमी हो रही है। तो हमें कुल मिला के कमी परसेंट ज्ञात करना है। कमी कितने की हो रही है, एक की, किसमें से, सोलह में से, गुणा में कितना आएगा सौ, और जिसका फाइनली जो आंसर आता है वो यही रहेगा। एक बटा सोलह के लिए क्या होता है, अगर हम लोग सोल्व करेंगे इसको तो छः से ही एक बटा चार प्रतिशत की कमी हो जाएगी। कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, यहाँ पर बी ऑप्शन हो जाएगा। आपको यहाँ पर एक बटा सोलह का परसेंटेज मान कितना होता है ये आपको वैसे भी याद रख लेना चाहिए, ठीक है कि नहीं है। चलिए तो जानकारी और है, यदि आप लोग देखिए यहाँ पर परसेंटेज SSC gd का कंप्लीट कोर्स थ्योरी वाइज पढ़ना चाहते हैं तो आप लोग देखिए हमारे ऐप को आप ज्वाइन कर सकते हैं, जहां आप लोग प्ले स्टोर पर जाके इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, Rk Competition ClassesApp Bagru Jaipur. वहां से आप लोगों को SSC gd का कंप्लीट कोर्स मिल जाएगा थ्योरी वाइज। ओके, चलो आगे देखते हैं। यहाँ पर यदि किसी संख्या के तीन बटे चार का अस्सी परसेंट तिरसठ है तो वह संख्या कौन सी है? किसी संख्या संख्या x है, उसका तीन बटे चार है और उसका अस्सी परसेंट कितना होता है? अस्सी परसेंट चार बटे पाँच होता है। अस्सी परसेंट होता है चार बटे पाँच बराबर किसके है? तिरसठ के हैं। ऐसे है, ये अस्सी परसेंट निकाला है, वो चार बटे पाँच ले लिया, ठीक है। चार से चार कट जाएगा, तीन का भाग देंगे तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, तीन एकम तीन, पाँच से गुणा करेंगे, x बराबर पाँच दस, एक सौ पाँच, x बराबर एक सौ पाँच, यानी संख्या कौन सी हो जाएगी? ए ऑप्शन हो जाएगी, एक सौ पाँच हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है हमारे पास, एक फल विक्रेता के पास कुछ सेब थे, उसने चालीस परसेंट सेब बेचे, उसके पास अभी भी पाँच सौ चालीस सेब थे, उसके पास मूल रूप से सेबों की संख्या कितनी थी? एक फल विक्रेता के पास कुछ सेब थी, ठीक है, उसने चालीस परसेंट सेब बेचे और उसके पास अभी भी पाँच सौ चालीस, देखिए यहाँ पर चालीस परसेंट सेब बचे हैं और सेब तो ये तो बेचे हैं, तो शेष कितने बचे होंगे? शेष बचे होंगे साठ प्रतिशत। तो मुझे बताओ ये साठ प्रतिशत किसके बराबर है? पाँच सौ चालीस के बराबर है। तो मुझे सौ प्रतिशत निकालना है यहाँ, पाँच सौ चालीस बटे में साठ और गुणे में सौ, और हल कर देंगे यहाँ पर जीरो से जीरो, छः नाम चौवन, तो कितना हो जाएगा यहाँ पर नौ सौ हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन हो जाएगा? डी ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट है हमारे पास, अमन अपनी आय का चौहत्तर प्रतिशत खर्च करता है, यदि उसके पास व्यय में तीस प्रतिशत की वृद्धि और बचत में पच्चीस परसेंट की वृद्धि होती है तो उसकी आय में कितने प्रतिशत की वृद्धि होती होगी? तो मुझे बताओ, एक चीज है मेरे पास, आय, व्यय और बचत, ये शर्त है मेरे पास, ठीक है। चलो आगे देखो, अब यहाँ आय कितना है देखेंगे, यहाँ पर आय मान लेते हैं सौ है और कितना प्रतिशत, चौहत्तर प्रतिशत खर्च होता है, चौहत्तर प्रतिशत खर्च, तो बचत कितनी हो जाएगी यहाँ पर, छब्बीस परसेंट बचत हो जाएगी। अब ये बोला गया है कि इसमें तीस परसेंट की वृद्धि होती है, किसमें, वे में, इसमें अगर तीस परसेंट की वृद्धि होती है, ठीक है, और इसमें पच्चीस परसेंट की वृद्धि होती है। मैं यहाँ निकालूंगा चौहत्तर का तीस परसेंट निकालूंगा, यहाँ पर तीस परसेंट ऐसे निकाल लेते हैं हम लोग यहाँ पर, और जीरो से जीरो काट देंगे तो कितना आ जाएगा यहाँ, चार तीन बारह और सात तीन इक्कीस और एक बाईस, तो बाईस पॉइंट दो की यहाँ पर कुल मिला के वृद्धि हो जाएगी। तो कुल मिला के मान कितना हो जाएगा, ये मान वापस इसी में ऐड कर देंगे, ये ध्यान रखना, जो तीस परसेंट की वृद्धि हुई है निकाल लिया तीस परसेंट और तीस परसेंट वापस इसी में जोड़ देंगे, ठीक है कि नहीं है। चलिए, तो ये बाईस पॉइंट दो इसमें जोड़ेंगे तो पॉइंट दो हो जाएगा, चार और दो छः हो जाएंगे और नौ, छियानवे पॉइंट दो। बचत की बात करेंगे पच्चीस परसेंट, छब्बीस का पच्चीस परसेंट निकालेंगे, पच्चीस परसेंट होता है एक बटा चार, जब हम लोग भाग, भाग देंगे यहाँ पर चार छः के चौबीस आ जाएगा और दो बच गया, चार पंजे बीस, छः पॉइंट पाँच हो जाएगा। छः पॉइंट पाँच वापस इसी में जोड़ देंगे तो ये हो जाएगा मेरे पास छब्बीस और छः कितने होते हैं बत्तीस, तो ये हो जाएगा बत्तीस पॉइंट पाँच। तो अब हम देखेंगे कुल मिला के जो आय हो जाएगी वो इन दोनों को जोड़ने पर मिलेगी, इन दोनों को जोड़ने पर मिलेगी, तो इन दोनों को जोड़िएगा, ठीक है। तो कितना हो जाएगा यहाँ पॉइंट सात हो जाएगा, छः और दो कितने होते हैं आठ होते हैं, नौ और तीन बारह होते हैं। तो अब आप देखेंगे आय पहले कितनी थी यहाँ पर, आय पहले कितनी थी देखिएगा यहाँ पर आय पहले कितनी थी, पहले सौ थी, अब एक सौ अट्ठाईस पॉइंट सात है, तो अट्ठाईस पॉइंट सात की क्या हो चुकी है वृद्धि। अब सौ से वृद्धि होती है तो वृद्धि परसेंटेज हमारी आय में कितनी हो चुकी है, यहाँ पर वृद्धि परसेंटेज हो चुकी है अट्ठाईस पॉइंट सात परसेंट की, ठीक है। और यही हमारा क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा, कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, ए ऑप्शन हो जाएगा। अगला जो सवाल है वो देखिए, चीनी की कीमत में तैंतीस परसेंट की वृद्धि हो जाती है, यानी चीनी की तो एक परिवार को चीनी की खपत कितने प्रतिशत तक कम करनी चाहिए। देखिए मूल्य में बात करते हैं तो मूल्य तैंतीस प्रतिशत बटे तैंतीस प्रतिशत का मतलब होता है, यहाँ पर तैंतीस प्रतिशत का मतलब होता है तैंतीस बटे सौ, और अगर वृद्धि हो रही है तो ये हो जाएगा एक सौ तैंतीस बटे सौ। अगर मैं बात करूं यहाँ पर सौ से कितना हो चुका है, मान हो चुका है एक सौ तैंतीस हो चुका, पर ये मूल्य की बात है तो खपत की बात उल्टी हो जाएगी, खपत हो जाएगी एक सौ तैंतीस से कितना हो जाएगा सौ हो जाएगा, ये ध्यान रखिएगा। तो बताओ कितने की कमी की गई है, कमी कितने की की गई है बताओ, यहाँ पर कमी की गई है तैंतीस की, कितने की कमी की गई है तैंतीस की कमी की गई है वापस से, पर ताकि खर्च ना बढ़े। तो देखिए अब ये खर्च तो बराबर ही आएगा इस कंडीशन में, मुझे बताओ खर्च का प्रतिशत ज्ञात करना, खर्च ना बढ़े तो मुझे खपत का प्रतिशत यानी खपत में कमी की परसेंटेज ज्ञात करना, कमी कितने की कर रहे हैं तैंतीस की, ठीक है, और किस में से कर रहे हैं बताओ एक सौ तैंतीस में से, और गुणा में कितना आ जाएगा बताइए, यहाँ पर सौ आ जाएगा, गुणा में कितना आ जाएगा सौ आ जाएगा। अब हम लोग इसमें भाग देंगे, ठीक है, तो यहाँ पर आ जाएगा, यहाँ ये आ जाएगा, ये आ जाएगा मेरे पास छब्बीस, ठीक है, और यहाँ पर मेरे पास आ जाएगा 24.8 मेरे पास यहाँ पर अप्रोक्सीमेटली आंसर आ जाएगा। कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, बी ऑप्शन यहाँ पर आंसर आ जाएगा। भाग दीजिएगा यहाँ पर, किसी संख्या से 55 घटाने पर वह स्वयं का 80% रह जाते हैं, मूल संख्या का ये थोड़ा सा यहाँ पर है जिसको आप लोग चेंज करेंगे, यहाँ मूल संख्या का चार बटा पाँच यानी यहाँ चार बटे पाँच लिखना पड़ेगा, ठीक है। चलिए अब निकाल सकते हैं। अच्छा मुझे बताओ यहाँ पर अस्सी परसेंट रह जाती है तो अस्सी परसेंट का मतलब क्या होता है, चार बटे पाँच ही हो जाता है। यानी कितने की कमी हुई, ये एक की कमी हो गई है। वास्तव में कमी कितने की हो रही है, घटाया कितना गया, पाँच अगर पूरी संख्या है तो हो गई कितनी, अब चार रह गई है। तो वास्तव में यहाँ पर घटाया कितना जा रहा है, एक, और यहाँ पर प्रश्न में कितना घटाया जा रहा है, पचपन। तो यहाँ पर एक अनुपात का बराबर कितना हो जाएगा, पचपन हो जाएगा। और मुझे अगर ये प्रारंभिक संख्या चाहिए, प्रारंभिक यही है, प्रारंभिक यही है, तो पाँच अनुपात निकालूंगा जो कि कितना होगा, पाँच पचपन इंटू पाँच, ये हो जाएगा, जो कि क्या लिखेंगे, पचम पच्चीस, छब्बीस और एक सत्ताईस। और यहाँ इस मूल संख्या का कितना निकालना है, इस मूल संख्या का चार बटे पाँच, दो सौ पिचहत्तर गुणा चार बटे पाँच निकालना है मूल संख्या का। तो पचम पच्चीस हो जाएगा, पचम पच्चीस, तो क्या आंसर आ जाएगा, पाँचों का बीस, इक्कीस, बाईस, दो सौ बीस मेरे पास यहाँ आंसर आ जाएगा। इस मूल संख्या का दो सौ बीस मेरे पास क्या आएगा, आंसर होगा। एक दुकानदार ने 600 संतरे और 400 केले खरीदे हैं। कितने, 600 और 400 संतरे खरीदे हैं। कुल मिला के जो फल हुए हैं, कुल फल जो हुए हैं, कुल फल जो हुए हैं वो हुए हैं एक हज़ार हो चुके हैं। अब इसमें से कितने संतरे सड़ चुके हैं, सत्तीस प्रतिशत, और कितने केले, अड़सठ परसेंट। तो शेष कितने बचे होंगे देखेंगे यहाँ पर, तो बताएंगे यहाँ सत्तर प्रतिशत निकालेंगे तो सत्तर प्रतिशत कितना हो जाएगा, यहाँ पर चार सौ बीस हो जाएगा। और यहाँ पर अठारह प्रतिशत निकाल देंगे, अठारह प्रतिशत निकाल देंगे तो कितना हो जाएगा, यहाँ पर, यहाँ पर रह जाएगा, यहाँ पर बयासी परसेंट रह जाएगा, शेष रह जाएगा बयासी परसेंट। तो क्या आएगा बताओ, यहाँ पर आठ हो जाएगा, आठ चौक बत्तीस हो जाएगा, ठीक है, तीन सौ अट्ठाईस। कुल मिला के अब कितने बचे हैं, अब कितने बचे हुए हैं देखो यहाँ पर आठ, चार और सात, सात सौ अड़तालीस अब बचे। अच्छे फलों का प्रतिशत, अच्छे फलों का, ये जो फल आए हैं वो अच्छे फल हैं। कौन से फल हैं, ये जो फल आए वो अच्छे फल हैं, ये ध्यान रख लेना। तो अच्छे फलों का प्रतिशत पूछा गया है तो क्या निकालेंगे, सात सौ अड़तालीस का प्रतिशत निकालेंगे हजार में से और गुणे में सौ आ जाएगा। ये अच्छे फलों का प्रतिशत आ जाएगा, अच्छे फलों का क्या आ जाएगा, प्रतिशत आ जाएगा, जिसमें दो जीरो से दो जीरो काटेंगे, दस का भाग देंगे, चौहत्तर पॉइंट आठ प्रतिशत हो जाएगा। ये हो जाएगा डी ऑप्शन, चौहत्तर पॉइंट आठ प्रतिशत। ओके, चलिए आगे देखिए, यहाँ पर अगला क्वेश्चन है। दो संख्याएं तीन अनुपात चार के अनुपात में यदि पहली संख्या का साठ प्रतिशत एक सौ चौवालीस है, बोला गया है पहली संख्या का साठ प्रतिशत यानी जो भी संख्या होगी उसका साठ प्रतिशत अगर एक सौ चौवालीस है, तो पूरी संख्या क्या हो जाएगी, जो पूरी संख्या हो जाएगी एक सौ चौवालीस बटे साठ गुणा सौ, ये हो जाएगी। इसको हल कर देंगे हम लोग यहाँ जीरो से जीरो, छः दूनी बारह, छः चौका चौबीस, दो सौ चालीस। ये आ चुकी है पहली संख्या आ चुकी है दो सौ चालीस, पहली संख्या आ चुकी है दो सौ चालीस। आप मुझे बताओ पहली संख्या का अनुपात कितना दिया है, तीन। अगर मैं बोलूं कि तीन अनुपात बराबर दो सौ चालीस है, यहाँ पर एक अनुपात कितना होगा अस्सी, तो दूसरी संख्या कितना अनुपात है, दूसरी संख्या है यहाँ पर चार अनुपात, चार इंटू अस्सी, ये हो जाएगा यहाँ तीन सौ बीस। ठीक है, मुझे इस दूसरी संख्या का कितना परसेंट चाहिए, मुझे इस दूसरी संख्या का चाहिए तीस परसेंट, और ये तीस परसेंट मैं निकाल लूंगा यहाँ पर जीरो से दो, जीरो से दो जीरो, है ना, छः हो जाएगा, नौ हो जाएगा, नाइन्टी सिक्स मेरे पास इस दूसरी संख्या का आंसर हो जाएगा। ओके, चलिए तो अगला क्वेश्चन है, यहाँ एक बेलन के आधार की त्रिज्या 20% बढ़ा दी जाए और ऊंचाई 33 से एक बटा तीन परसेंट घटा दी जाए, इसके आयतन में कितना प्रति प्रतिशत परिवर्तन होगा। आयतन का मतलब वॉल्यूम होता है, वो होता है पाई आर स्क्वायर एच, यानी त्रिज्या में जो परिवर्तन हुआ है यहाँ पर दो बार परिवर्तन होगा। त्रिज्या में जो भी परिवर्तन अर्थात 20% बढ़ाए, जो एक बटा पाँच है बढ़ाएंगे तो कितना हो जाएगा छः बटे पाँच। तैंतीस से एक बटा तीन परसेंट का मतलब एक बटा तीन घटाएंगे तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा दो बटा तीन। तो ये जो छः बटा पाँच का परिवर्तन होगा वो त्रिज्या के लिए दो बार और ऊंचाई के लिए एक बार होगा, तब जाके हम लोग यहाँ वॉल्यूम में परिवर्तन देखेंगे। ठीक है, तो देखिएगा यहाँ पर यहाँ त्रिज्या में जो परिवर्तन हुआ है पाँच से कितना हो चुका है छः, और यही परिवर्तन कितनी बार देखा जाएगा, पाँच से छः दो बार देखा जाएगा। ऊंचाई में परिवर्तन होगा वो एक ही बार देखेगा, तीन अनुपात दो, क्योंकि तैंतीस से ही एक बटा तीन परसेंट का मतलब होता है एक बटा तीन होता है, और कमी करेंगे तो क्या हो जाएगा दो बटा तीन हो जाएगा। ठीक है, अब देखो यहाँ से अगर हम लोग वॉल्यूम की बात करते हैं तो पचम पच्चीस पच्चीस पिचहत्तर आ चुका है यहाँ पर, और यहाँ पर आएगा छत्तीस दुना बहत्तर। तो जब हम लोग इसमें कंपैरिजन करते हैं तो बताओ कमी कितने की हुई, तीन की। तो मैं निकालूंगा यहाँ कमी परसेंट, कमी परसेंट आएगा तीन बटा पिचहत्तर गुणा सौ, ये हो जाएगा यहाँ पर पच्चीस तीन पिचहत्तर, पच्चीस चौका सौ, तीन से तीन कट जाएगा, ये आ जाएगा चार प्रतिशत की क्या आ जाएगी कमी, ये चार प्रतिशत कम हो जाएगा, चार प्रतिशत क्या हो जाएगा कम हो जाएगा, वॉल्यूम चार प्रतिशत कम हो जाएगा। पी क्यू का दो सौ बीस प्रतिशत है तो क्यू पी प्लस क्यू का कितना प्रतिशत होगा, पी और क्यू, Q अगर 100 है तो Q का कितना प्रतिशत होगा, 220 प्रतिशत, और सीधा 220 प्रतिशत निकालेंगे तो 220 ही आएगा। 100 का 220 प्रतिशत जो आएगा वो 220 ही आएगा, इतना ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर ये अगर आप काटेंगे 0 से 0, 2 से और काटेंगे तो ग्यारह अनुपात पाँच। अगर यहाँ P प्लस Q की बात करेंगे तो आप बात करेंगे ये कितना हो जाएगा, 16 हो जाएगा। दोनों को ऐड करेंगे जो मान आएगा वो इधर आएगा, कितना आएगा, 11 और 5 कितने होते हैं, 16। अब देखिए यह पूछा गया है Q P प्लस Q का कितना प्रतिशत, यानी इसका प्रतिशत इसमें से पूछा गया है और जिसका प्रतिशत पूछा जाता है उस वैल्यू को ऊपर लेते हैं, ठीक है कि नहीं है। तो यहाँ प्रतिशत वैल्यू पूछी गई है, किसकी पूछी गई है, Q की, और Q की वैल्यू कितनी है यहाँ पर 5 है, और ये वैल्यू किसमें से पूछी गई है, P प्लस Q, और P प्लस Q यहाँ कितना आया है 16, और गुणे में कितना आएगा 100 आ जाएगा। अब निकालेंगे प्रतिशत यहाँ पर, तो हम लोग यहाँ पर प्रतिशत निकालेंगे, पाँच से चार से काटेंगे चार चौक सोलह, चार से काटेंगे पच्चीस, एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस बटे चार, तो चार तीन बारह, चार एकम चार, चार दूनी आठ, चार पंच बीस, इकतीस पॉइंट पच्चीस परसेंट। कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, सी ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन मेरे पास है यहाँ ए का दस परसेंट, यानी ए का दस परसेंट बी है, तो मैं जीरो से जीरो काटूंगा तो बी बराबर जो आ गया वो ए बटा दस आ चुका है, ये ध्यान रखना, बी बराबर ए बटा दस आ चुका है। यहाँ बोला गया बीस का, बीस का मतलब गुणा बी परसेंट। अब देखिए परसेंटेज अलग है, बीस गुणा बी का जो मान है वो यहाँ से उठा के रख देंगे, क्या आएगा, ए बटा दस आ जाएगा, और ये मान जो है यहाँ परसेंटेज में ही रह जाएगा क्योंकि बी परसेंटेज है, ठीक है। जीरो से जीरो कट जाएगा दो, और इस गुणा का मतलब का ही होता है ए परसेंट होता है, है ना। तो परसेंटेज दो पे लगा लेना, है ना, ये ध्यान रख लेना, परसेंटेज किस पे लगा लेना, दो पे लगा लेना। तो, तो ए गुणा मतलब का, ये परसेंटेज दो पे लगाएंगे दो परसेंट, इस तरह से हो जाएगा। तो ए का दो परसेंट, ए का दो परसेंट कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, ए ऑप्शन यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है मेरे पास एक लेखाकार ने एक संख्या को नौ बटा दो के बजाय दो बटा नौ से गुणा कर दिया। बोला ये गया था कि भाई नौ बटा दो से गुणा कर देना, पर उस व्यक्ति ने दो बटा नौ से गुणा किया। अब यहाँ पर हम लोग देखते हैं, यहाँ पर ऐसे सवालों में हमें त्रुटि प्रतिशत ज्ञात करनी है, तो हम लोग एलसीएम लेंगे ऐसे प्रश्नों में। दो और नौ का एलसीएम कितना आएगा, अट्ठारह। दोनों तरफ अठारह से गुणा करेंगे, दो का काटेंगे तो नौ आएगा, नौ से काटेंगे तो दो आ जाएगा। ये इक्यासी आ चुका है, यह चार आ चुका है। बताओ त्रुटि कितने की हो चुकी है, तो यहाँ सतहत्तर रुपये की त्रुटि हो चुकी है। अब त्रुटि प्रतिशत हमें ज्ञात करना, त्रुटि प्रतिशत ज्ञात करना है, तो यह आ जाएगा मेरे पास सतहत्तर बटे इक्यासी और गुणे में सौ।
अब जब इक्यासी का भाग हम लोग इसमें देंगे तो एक बार तो जाता नहीं और है ना, तो लगभग लगभग ये मान के चलिए जाने वाला ही था। इसका मतलब यहाँ पर जो मान आएगा वो नौ, मतलब ये कह सकते हैं कि नौ बार जाएगा लगभग। कितनी बार? नौ बार। तो नौ बार जाएगा तो और सौ है तो इसका मतलब पिचानवे प्रतिशत हमारे पास अप्रोक्सीमेटली आंसर आ जाएगा ऑप्शन के अकॉर्डिंग। ठीक है, बाकी भाग दे लेना आप लोग। आगे देखिए, यदि किसी संख्या का तीस परसेंट उस संख्या के साठ परसेंट से पंद्रह कम है, यानी तीस परसेंट साठ परसेंट से कितना कम है? अगर परसेंटेज की बात करें तो तीस परसेंट ही कम है, और ये तीस परसेंट कम है वो किसके बराबर है? पंद्रह के बराबर है, और ये पंद्रह के बराबर है तो एक परसेंट कितना आएगा? पंद्रह बटे तीस आएगा। तो यहाँ इसी प्रकार सौ परसेंट कितना आएगा? पंद्रह बटे तीस गुणा सौ ये रहेगा। पंद्रह से काटेंगे दो, दो का भाग देंगे तो कितना आएगा? पचास परसेंट। और कौन सा ऑप्शन होगा यहाँ? पचास। परसेंटेज नहीं होगा यहाँ पर, वैल्यू होगी। ठीक है, याद रखना वैल्यू होगी। ठीक है, क्योंकि यहाँ पर ये वैल्यू है तो एक्चुअल में वैल्यू का अंदर मान आएगा पचास रुपये, वह संख्या पचास होगी। नौ सौ अस्सी की एक धनराशि एबीसी में इस प्रकार विभाजित करना है, ए को बी के हिस्से का तीन बटा सात, ए को है बी के हिस्से का तीन बटे सात, और इसी प्रकार से सी को है ए के हिस्से का पिचहत्तर परसेंट मतलब तीन बटे चार, है ना। इसी प्रकार सी को ए के हिस्से का तीन बटा चार मिलेगा। कितना मिलेगा? तीन बटा चार। अब यहाँ ए का अनुपात ज्ञात करेंगे, बी का ज्ञात करेंगे। यहाँ सी का अनुपात और ए का अनुपात, ए अनुपात बी बराबर आ जाएगा तीन अनुपात सात। इसी प्रकार से यहाँ पर ए अनुपात सी, ए का अनुपात कितना होगा? चार और सी का तीन, तो चार अनुपात तीन होगा, सॉरी ए का चार और सी का तीन। इस प्रकार से हम लोग देखेंगे यहाँ पर कौन अनुपात दो बार आया है। यहाँ पर ए अनुपात देखिए, यहाँ पर ए का तीन है, बी का सात है। यहाँ पर बोला गया है सी का ए के हिस्से का पिचहत्तर परसेंट, तो सी का अनुपात क्या होगा? तीन और ए का कितना हो जाएगा? चार। ए बी सी का अनुपात ज्ञात करेंगे। ठीक है, तो बताओ यहाँ ए बी सी, ए और बी का कितना? तीन और सात, ए और सी का कितना है? ए का चार और सी का तीन। तो जब हम लोग इसको देखेंगे कौन सा अनुपात दो बार आया? ए का, तो यहाँ कितना आएगा? चार, और यहाँ कितना आएगा? तीन, तो कितना आएगा? बारह, अट्ठाईस और नौ। ठीक है, चलिए तो हम लोग गौर से देखते हैं यहाँ नौ आ चुका है। अब बताएं यहाँ से टोटल हिस्सा सी का पूछा गया है। मुझे बताओ यहाँ टोटल 980 है, यहाँ कितना हो रहा है, यहाँ नौ और आठ सत्रह, सत्रह और दो उन्नीस और दो तीन और एक चार, उनचास अनुपात बराबर 980 है। देखेंगे यहाँ पर, और एक अनुपात बराबर दो उनचास का भाग देंगे तो कितनी बार जाएगा, बीस बार जाएगा। मुझे चाहिए किसका मान चाहिए, सी का हिस्सा, और सी का हिस्सा है नौ अनुपात, वही सी का हिस्सा कितना है, नौ अनुपात है, जिसका मान होगा सी, कितना होगा बीस इंटू नौ, कितना हो जाएगा एक सौ अस्सी, और कौन सा ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर, सी ऑप्शन यहाँ आंसर आ जाएगा। इसके बाद अगला सवाल है, गेहूं के मूल्य में साढ़े बारह परसेंट की कमी होने से, अच्छा मूल्य में तो इस क्वेश्चन की बात करेंगे, साढ़े बारह परसेंट कितना होता है देखेंगे यहाँ पर तो एक बटा आठ होता है, कमी करेंगे तो कितना हो जाएगा सात बटे आठ। ये बात हुई है किसकी, मूल्य की बात हुई है। मूल्य की बात करूंगा, मूल्य पहले कितना था, आठ से कितना हो चुका है, सात हो चुका, ये मूल्य हुआ। पहले आठ था, बाद में कितना हो चुका है, सात। लेकिन अब मुझे बताओ यहाँ पर अगर मैं खपत की बात करूंगा तो पहले खपत कितनी थी, सात, बाद में कितनी हो गई, आठ, है ना, पहले और ये बाद में, इस बात का ध्यान रखना। मुझे बताओ यहाँ पर अब देखिए यहाँ खपत कितनी बड़ी है, एक अनुपात की खपत बड़ी है, एक अनुपात बराबर वास्तव में 2.5 है, ये 2.5 किलोग्राम है, तो 2.5 किलोग्राम यहाँ पर आएगा, ठीक है। तो अब अगर मैं पहले यानी प्रारंभ की निकालूंगा तो क्या होगा बताओ, सात गुणा दो पॉइंट पाँच, ये हो जाएगा 17.5 किलोग्राम। अभी की निकालूंगा तो आठ इंटू दो पॉइंट पाँच यानी कितना हो जाएगा बीस। तो आपसे जो पूछा गया है पहले की, मतलब प्रारंभ की खपत पूछा है, कब की पूछा है, प्रारंभ की खपत पूछा, और प्रारंभ की जो खपत है, प्रारंभ की जो खपत है वो है मात्र है 17.5 किलोग्राम। तो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर, सी ऑप्शन। देखिए यहाँ मूल्य नहीं पूछा गया, केवल मात्रा पूछी गई कि प्रारंभ में कितना खरीद पाता है, तो 17.5 किलोग्राम गेहूं खरीद पाता है। इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है, राधा अपनी आय से 28% की बचत करती है और उसके बाद खर्च में 25% की वृद्धि और 30% की बचत में वृद्धि करती है, उसकी आय में कितने प्रतिशत वृद्धि हुई। मान लेते हैं कि उसकी आय कितनी है और बचत कितनी है और खर्च कितना है, ये देख लेते हैं हम लोग। तो देखिएगा यहाँ पर आय में मान लेता हूँ 100 और बचत 28% है, तो खर्च कितना हो जाएगा, 72% हो जाएगा। अब अगर हम लोग इसको थोड़ा हल भी कर ले तो भी कोई दिक्कत नहीं, नहीं करे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब हम लोग इसको काटते हैं चार से तो कितना आएगा 25 और चार सात अट्ठाईस और चार एकम चार, चार आठ बत्तीस। अब देखिए यहाँ इसमें बोला गया है कि यदि उसके खर्च में 25% की वृद्धि होती है, 25% की वृद्धि होती है, अठारह इंटू पच्चीस बटे सौ, पच्चीस चौका सौ, चार से काटेंगे यानी कुल मिला के नौ बटे दो, तो चार पॉइंट पाँच की वृद्धि हुई है। यही वापस इसमें ऐड करूंगा तो कितना हो जाएगा बताओ, यहाँ पर 25% की वृद्धि मतलब 4.5 हो जाएगा, जो इसमें ऐड करूंगा तो कितना हो जाएगा देखो यहाँ पर आठ अठारह चार बाईस पॉइंट पाँच हो जाएगा। फिर से देखेंगे हम लोग यहाँ इसकी बचत। अच्छा, बचत में पूछा गया 30% की वृद्धि। एक बात मुझे बताओ, सात का 30% कितना होता है, सात या इक्कीस, दो सौ दस बटे सौ, है ना। तो यहाँ देखिए सात इंटू तीस बटे सौ, वापस इसी में कितना होगा दो पॉइंट एक आ जाएगा। दो पॉइंट एक वापस इसी में ऐड कर देंगे तो नौ पॉइंट एक आ जाएगा। अब बताओ यहाँ पर इस प्रकार से आय कितनी हुई, इन दोनों को जोड़ेंगे तो आय मिलेगी मुझे, मिलेगी कितनी मिलेगी देखो यहाँ पर छः हो गया है और बाईस और नौ कितने होते हैं, बाईस और नौ होते हैं इकतीस, इकतीस पॉइंट छः होते हैं, इकतीस पॉइंट छः होते हैं, ठीक है। तो उसकी आय में हुई प्रतिशत वृद्धि ज्ञात करो। मुझे बताओ आय पहले कितनी थी 25, अब कितनी हो गई इकतीस पॉइंट छः, तो कितना हो जाएगा छः पॉइंट छः की वृद्धि हो जाएगी। तो मुझे निकालना है यहाँ वृद्धि परसेंटेज निकालना है, कितना हो जाएगा छः पॉइंट छः बटे पच्चीस गुणा सौ, पच्चीस चौका सौ, छः चौका चौबीस, पच्चीस छब्बीस, छब्बीस पॉइंट चार प्रतिशत की क्या हो गई यहाँ पर कुल मिला के आय में वृद्धि हो गई है। नेक्स्ट है मेरे पास एक वर्ष की शुरुआत, ठीक है, एक वर्ष की शुरुआत में एक शहर की जनसंख्या आठ लाख पचास हजार थी। पहले वर्ष में जनसंख्या में बारह प्रति हजार की दर से वृद्धि हुई। ये बहुत बढ़िया क्वेश्चन, प्रति हजार से बारह की वृद्धि होती है, यानी कितने हजार हो जाएंगे एक हजार, है ना। तो मैं आठ लाख पचास हजार के अंदर अगर मैं हजार का भाग दूं तो कितनी बार ये राउंड बनेगा, बारह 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 की जनसंख्या कितनी बार बढ़ेगी वो देख लेते हैं। तो हजार का भाग देंगे तो 850 बार ये जनसंख्या बढ़ेगी। तो कुल मिला के वृद्धि कितनी हुई ये देख लेते हैं। वृद्धि हुई यहाँ पर 850, ठीक है। एक बार एक हजार के राउंड में 12 बढ़ते हैं तो ऐसे कितने राउंड हो गए 850। ये कहना चाह रहा है, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। जीरो बारह पंजे साठ और बारह घंटे छियानवे, छियानवे और छः कितने होते हैं एक सौ दो होते हैं। दस हजार दो सौ, दस हजार दो सौ जनसंख्या की वृद्धि हो जाएगी। तो मुझे बताओ एक साल में जनसंख्या कितनी हो चुकी है, ये जोड़ दीजिए। तो पहले वर्ष में जनसंख्या हो जाएगी यहाँ आठ लाख पचास हजार प्लस दस हजार दो सौ, तो कुल मिला के हो जाएगी यहाँ, ये हो जाएगी हमारे पास आठ लाख साठ हजार साठ हजार दो सौ ये जनसंख्या हो गई। अब एक परसेंट की कमी हो गई है यहाँ पर, तो मुझे बताओ यहाँ एक कमी निकालो, एक परसेंट की कमी निकालो, कितनी होती है? आठ लाख साठ हजार दो सौ का एक परसेंट कितना होता है आपको पता है, ये हो जाएगा आठ लाख आठ हजार छः सौ दो। अब ये कमी का मतलब वापस कम हो जाएगी जनसंख्या, तो बताओ दो वर्ष के बाद में कितनी रह गई जनसंख्या? दो वर्ष बाद जनसंख्या हुई आठ लाख साठ हजार दो सौ में से आप सीधे सीधे आठ हजार छः सौ दो घटा दीजिए तो दो वर्ष बाद की जनसंख्या में मिल जाएगी। कितनी आ जाएगी? आठ हो जाएगी, नौ आ जाएगी, ग्यारह, पाँच आ जाएगी, एक आ जाएगा और यहाँ पाँच आएगा, आठ, तो ये हो जाएगा आठ लाख इक्यावन हजार पाँच सौ अट्ठानवे, आठ लाख इक्यावन हजार पाँच सौ अट्ठानवे। कौन सा ऑप्शन हो जाएगा? बी ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, चलिए उम्मीद करता हूँ आप लोगों को आज की क्लास पसंद आई होगी। ये एक छोटा सा सेशन आप लोगों के लिए लेके आया हूँ, उम्मीद करता हूँ पसंद आया होगा। यदि आपको पसंद आए तो ज़रूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। SSC GD हमारा हमारा ये टारगेट रहेगा। SSC GD की आज की हमारी ये पहली क्लास है, ठीक है। और जहां है आप लोग देखिए PDF अगर प्राप्त करना चाहते हैं यहाँ पर, तो ये हमारा टेलीग्राम चैनल है जिसको आप स्कैन करके सीधे ज्वाइन कर सकते हैं, जिससे कि आप लोगों को ये PDF आप लोगों को मिल जाए, ठीक है। के लिए चलिए तो आज के लिए इतना ही काफ़ी है। कैसी लगी कम क्लास जरूर कमेंट करके बताइए, और हमारा एकमात्र मकसद है SSC GD इस बार क्लियर करना। ओके, चलिए थैंक यू सो मच, धन्यवाद, जय हिंद दोस्तों।